नमस्कार, आज हम लोग बात करने वाले हैं एक छोटे से टॉपिक के बारे में, बड़ा कमाल का है, मींस छोटा बम बड़ा धमाका। हम लोग बात करने वाले हैं browser के बारे में। किसके बारे में? What is browser? भाई सीधी सी बात है, आप ये browser यूज किए, ये browser यूज किए, कैसे यूज किए, क्या यूज होता है, कैसे इसमें कैसे क्या होता है, सारी डिटेल्स के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। दोस्तों इस वीडियो को आखिर तक देखते रहे। मैं ratnakar upadhyay और आप लोग देख रहे हैं uniqueonlineguru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। अब हम लोग बात करने वाले हैं किसका, browser के बारे में। browser क्या होता है, what is browser? तो सीधी सी बात समझिए कि browser हमारा क्या होता है। अगर हम लोग एक बात करें browser की, तो ये होता है it is a software, it is a type of software, यानी कि इसको हम लोग क्या कहते हैं, एक ये सॉफ्टवेयर होता है। मींस Computer का एक हमारा browser जो होता है वो सॉफ्टवेयर होता है। समझिए सीधी सी बात हमारी। फिर उसके बाद दूसरी की बात करें, फॉर यूजिंग इंटरनेट, मींस कि हमारा जो browser होता है वो क्या करता है, इंटरनेट को यूज करता है। मींस पहला क्या होता है, it is a type of software, means ये एक प्रकार का एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर भी हो सकता है, सिस्टम सॉफ्टवेयर भी हो सकता है, क्योंकि मोजिला फायरफॉक्स भी हो सकता है और इंटरनेट एक्सप्लोरर भी हो सकता है, क्रोम भी हो सकता है और माइक्रोसॉफ्ट एज भी हो सकता है। तो ये सारे हमारे सॉफ्टवेयर्स होते हैं, ठीक है। एक्चुअल में browser का दो काम होता है। कौन कितने काम होते हैं, ध्यान सुनिए हमारी बात। एक्चुअल में browser का दो काम होता है। पहला काम क्या होता है, सबसे पहला काम होता है सर्च करना। सबसे पहला काम क्या होता है, सर्च करना। और जो दूसरा काम होता है वो होता है ओपन करना। मींस पहला काम सर्च करना और दूसरा काम ओपन करना। दो काम होते हैं browser के। सबसे पहले ये क्या करता है, आप कोई भी यूआरएल, कोई वेबसाइट कुछ भी जब डालते हो तो तुरंत ये क्या करता है, पहले सर्च करता है, मींस उसको खोजता है। जब उसको खोज लेगा तो उसको ओपन करता है। और किस फॉर्म में ओपन करता है, browser क्या क्रिएट करता है, किस फॉर्म में ओपन करता है, तो वो किसी भी फाइल में ओपन कर सकता है। हमारा ग्राफिक्स में भी हो सकता है, टेक्स्ट में भी हो सकता है, पिक्चर्स में भी हो सकता है, डॉक्यूमेंट में भी हो सकता है, कोई भी वीडियोस हो सकती है, कोई भी ऑडियोज हो सकता है, कोई भी मल्टीमीडिया हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो सारे काम हमारे browser में होते हैं कि नहीं, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस में आता है। यानी मतलब ये हुआ कि आप किसी भी टाइप की पिक्चर, किसी भी टाइप का कुछ भी डाउनलोड करना चाहते हो तो आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। किसके अंदर जाके, browser के अंदर जाके। तो ये हमारा browser होता है। बात समझ में आ गई, नहीं समझ में आ गई, एक मिनट में आप लोग फिर से रिटर्न सुन लीजिए।
कि हमारा browser क्या होता है। Browser it is it is a type of software because it can be application software और सिस्टम सॉफ्टवेयर, कुछ भी हो सकता है। फिर उसके बाद यूजिंग इंटरनेट, ये बिना इंटरनेट के तो अधूरा है भाई, सीधी सी बात समझिए। ये दो टाइप्स का होता है, पहला ओपन और दूसरा सर्च होता है। पहला ओपन और दूसरा सर्च होता है। पहले क्या करता है, sorry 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 sorry, पहला सर्च होता है और दूसरा ओपन होता है। सबसे पहले ये क्या करता है, आपका प्रोटोकॉल पढ़ेगा, फिर उसके बाद ब्राउ डोमेन नेम पढ़ेगा, फिर पाथ पढ़ेगा। सबको पढ़ने के बाद ये क्या करेगा, सर्च करेगा। सर्च करने के बाद क्या करता है, ये ओपन करता है। ओपन किस फॉर्म में करता है ये हम लोग देख लेते हैं। Graphics, text, picture, document, videos, audios, किसी भी मल्टीमीडिया फाइल में इसको आराम से ओपन करके आप लोगों के सामने प्रीव्यू देता है, फिर आप अपने उसके अकॉर्डिंग कार्य कर पाते हैं। तो ये होता है हमारा browser. दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो आप लोग एक बार लाइक से सब्सक्राइब जरूर करेंगे, और हां अपना सुझाव देना मत भूलेगा, क्योंकि हम आपके सुझाव और कमेंट का वेट करते हैं, आप लोग कमेंट का रिप्लाई देंगे। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।